हूली के दिन हर कोई गुजिया खाना चाहता है, हर कोई तरह तरह के तलेवए फरसान खाना चाहता है, लेकिन हूली के दिन एक ऐसी चीज आप खा लेंगे, तो यकीन मानना आपके घर में जीवन भर पैसा आता रहेगा, आपके खुशियां कई गुना बढ़ जाएंगी और आपका उल्लास कई गुना बढ़ जाएगा ऐसी कौन सी चीज है जो सुबह सुबह आपको खानी है और ये आप 17 तारिक को भी खा सकते हैं ये पदार्थ ऐसे हैं जो सोने के टाइम पे भी आप खा सकते हैं इसके लिए खाली पेट होना जरूरी नहीं है लेकिन अगर आप खा मिलेगा और अब बराबर फायदा आपको होगा तो क्या है वो पदार्थ दो जो आपको श्रेणी में है जो आपको खाने के रूप में उपयोग में लेना है और आप गंग रजाएंगे कि इतनी अच्छी जानकरी आपको किसी ने भी नई दी होगी जो मैं आज आपको देन साथ में होती है आप इसी तरह की तरक्की करते रहें और पनपते रहें मेरी ब्लैसिंग्स आपके लिए यही होती है तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं होली का दिन मतलब उल्लास का दिन इस दिन तरह तरह की खुशियां आपके जीवन में आती है और इस दिन शत और पुनर मिलन हो जाता है जो दो शत्रू हैं आपस में वो भी मित्र बन जाते हैं इस त्योहार के जरीए और ऐसा होना भी चाहिए लेकिन आप मानेंगे नहीं कि नेगेटिव एनरजी भी इस दोरान बहुत व्याब्त होती है और उससे सावधन आपको रहना चाहिए और किस आपका संबन देखकर ही व्यवहार करें अगर आपका वो हितैश है और आपको उसमें विश्वास है पूरा तो आप उसका विश्वास कर सकते हैं मेरी बात को ना मानिए आप मेरी बात ना मानिए इस शेत्र में अगर आपको पूरा भरोसा है लेकिन भेडिये भी होते हैं आस्तिन के साब भी होते हैं और बहुत मौके की ताक में होते हैं कि कोई मौका मिले उस पर खिला-पिला दे किसी को प्योंकि उल्लास में हर कोई आदमि कुछ भी खा लेता है तो इससे आपको बचना है होली के दिन कोई भी आपको मिठी चीज देता है मिठी गुजिया तो देता है वो सब खा रहे हैं अगर वो प्लेट में दे रहा है और सब खा रहे हैं तो आप खा लीजिए अगर आपको ही special परोजी जा रही है वो चीज तो आप नहीं खाईए इससे आपको नुकसान हो सकता है तो ऐसी चीजें आप वाइट करिये जो आपको नुकसान दे हो सकती आप पर तांतरिक प्रियोग भी इसके जरिये किया जा सकता है बहुत से ऐसे तांतरिक प्रियोग होते हैं जो त्योहारं के अफसर पर किये जाते हैं शत्रों के द्वारा और आपको कोई मीठी चीज, सफेद चीज खिलाए तो भूल कर भी न खाएं परशाद भी भूल कर भी न खाएं परशाद के कोभी लोगों ने ऐसा धंडा बना रखा है परशाद को भी ने छोड़ा, भगवान के परशाद को भी ने छोड़ा और हमें विवश करते हैं कि हम परशाद को ना खाएं और परशाद का अपमान करें तो परशाद आपको लेना भी नहीं है क्योंकि लेने से आप जो बरबादी को पा सकते हैं क्योंकि लेने से भी आपको दोश लगता है तो परशाद आपको घबूल कर भी लेना नहीं है कोई बहाना आप बना दीजिए इससे आपको फायदा होगा तो आईए मूल बात पर आते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो इस दिन आपको खानी ही चाहिए और ये ना बेसन की पपड़ी है ना गुजिया है ना फरसान है ना ठंडाई है ना भांग है तो फिर कौन सी चीज़ है मि बहुत फायदा होने वाला है और आपकी किस्मत शहर जिसनी ही मिठी हो जाएगी और हल्दी जितनी सोने जैसे चमक चमकेगी आपकी किस्मत ऐसा धूत्प करके देखना इसको करने मातर से ही आपके भागया कपाट खुल जाएंगे और आपकी जिंदगी में खुशाली के सा मनमान पैसा भी आएगा तो आज का वीडियो इतना ही था अगर वेडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक अवशे करना और कमेंट सेक्शन में आके ओम नमश्रिवा या जैमातादी या जैश्री राम या जैश्री कृष्णा अवशे लिखना हम जब कभी भी किसी भगवान की जैशेकार करते हैं तो हमारी खुद की ही जैशेकार होती है और हम अपने ही जो मतला बल को मजबूत करते हैं क्योंकि भगवान में श्रद्दा रखने वाला कभी भी दुखी नहीं होता हुच के जीवन में सुख ही सुख होता है